नॉर्मली कटिंग्स को हम स्प्रिंग सीज़न में या रेनी सीज़न में ग्रो करते हैं, स्पेशली परमानेंट फ्लावरिंग plants को, ताकि हमारी कटिंग्स 100% ग्रो हो सके। फ्रेंड्स, gardening के दौरान मैंने ऑब्जर्व किया है कि स्प्रिंग सीज़न या रेनी सीज़न के अलावा नवंबर के मंथ में भी हम कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं। और अगर आपने बरसात में इन फूलों वाले पौधों की कटिंग्स नहीं लगाई या आपकी कटिंग किसी कारण ग्रो ना हो पाई हो तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आप नवंबर में भी इन कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं। Hello friends, once again welcome back to my channel. Friends, हमारी जितनी भी हार्डवुड टाइप plants की कटिंग होती है उनको ग्रो होने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है। और अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो आप नवंबर में भी इन फूलों की कटिंग्स को बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। जैसे इस कटिंग आप हमेशा वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं। कटिंग्स को लगाने के बाद बार बार चेक ना करें, इससे भी हमारी जो कटिंग्स है वो ग्रो नहीं होती है। और मिट्टी को मॉइस्ट रखें पर सोगी बिल्कुल भी नहीं। और एक बार अगर कटिंग लगाएं तो फिर भूल जाएं, क्योंकि इन फूलों की कटिंग को ग्रो होने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है। अक्सर मैं भी कटिंग्स लगाकर भूल जाती हूँ और कई बार तो महीना दो महीने मेरी कटिंग्स लगी रहती हैं, तो आराम आराम से ये पौधे जो हैं वो तैयार होते रहते हैं। फ्रेंड्स, कटिंग ग्रो करने से पहले मैं आप सबसे पॉटिंग मिक्स जो है वो मैं शेयर कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है गार्डन सॉइल एक भाग, और एक भाग आप इसमें कोकोपीट भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो आप कोकोपीट स्किप भी कर सकते हैं। उसकी जगह आप एक भाग इसमें सैंड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और एक से दो चम्मच आप साफ फंजीसाइड भी मिला सकते हैं। और अगर आपके पास साफ फंजीसाइड नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, उसकी जगह पर आप एक से दो चम्मच हल्दी के भी मिला सकते हैं। तो इसी तरह से हमारी जो कटिंग ग्रो करने के लिए हमारी वेल ड्रेन मिट्टी जो है वो तैयार हो जाएगी, जिसे आप किसी भी पॉट में या फिर किसी वेस्ट में भरकर आप वहाँ पर कटिंग जो है वो लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल जिस फ्लावरिंग प्लांट की कटिंग आप इस टाइम पर नवंबर के मंथ में भी ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा ओलियंडर फ्लावरिंग प्लांट, जिसे कनेर का फ्लावरिंग प्लांट कहा जाता है। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है। और ये जो इसकी वैरायटी देख रहे हैं ये इसकी हाइब्रिड वैरायटी है। नेक्स्ट जो वैरायटी आप देख रहे हैं ये इसकी देसी वाली वैरायटी है। तो ये पौधे भी आप कटिंग से आसानी से इनको ग्रो कर सकते हैं। इसकी प्रोपोगेशन भी मैंने आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर करी थी। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने इसकी दोनों वेराइटी हाइब्रिड एंड इसकी देसी वाली वेराइटी की कुछ कटिंग्स जो है वो ले ली है। आप इसकी जब भी कटिंग लें तो आप इसकी पाँच से छः इंच की पेंसिल साइज़ की, आप मीडियम साइज़ की कटिंग जो है वो ले लीजिए। और कोशिश करें आप इसके नीचे की जो लीव्स होती हैं फ्रेंड्स वो उनको हटा दीजिए। फ्रेंड्स, मैक्सिमम जितनी लीव्स आप हटा सकते हैं आप इनकी हटा दीजिए। और इसके अलावा कटिंग वाली जगह पर आप इसे शार्प एक तिरछा सा कट लगा के मैं इसके साफ फंजीसाइड में डिप करके इसे इस वाली मिट्टी में लगा रही हूँ। और मिट्टी मैंने पहले ही मॉइस्ट जो है वो मैंने कर ली हुई है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, सभी कटिंग को मैं साफ फंजीसाइड में डिप करके लगा रही हूँ। अगर आपके पास साफ फंजीसाइड नहीं है तो आप एक से दो चम्मच हल्दी में भी आप इनकी कटिंग को डिप कर सकते हैं या फिर एलोवेरा जेल के साथ भी आप इनको लगा सकते हैं। इससे भी जो हमारी कटिंग है वो बहुत ही आसानी से ग्रो भी हो जाती है और हमारी कटिंग जो है वो ख़राब भी नहीं होती है। तो इसी तरह से ये आप देख सकते हैं, मैं सारी कटिंग्स जो है वो इस वाले पॉट में लगा दूँगी। और ये फ्रेंड्स इसकी प्रोपोगेशन भी मैंने आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर करी थी। फ्रेंड्स, इस वाले पॉट में आप जैसे कि देख सकते हैं, मैंने चार कटिंग्स कनेर प्लांट की डाली थी, जिसमें से दो जो हाइब्रिड वाली कटिंग्स हैं, वो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है, उनकी न्यू न्यू लीव्स भी आना शुरू हो चुकी हैं और जो देसी वाली डाली थी, वो अभी तक ग्रो जो है, वो नहीं हुई हैं। समटाइम पौधों की कटिंग को ग्रो होने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है और इसके अलावा मैंने कुछ कटिंग जो थी पानी में भी डाल दी थी। अब आप ये देख सकते हैं, इसमें न्यू न्यू लीव्स भी आना शुरू हो चुकी हुई हैं और हल्की हल्की सी आपको इसकी जड़ें भी दिख रही होंगी। पानी में भी इन पौधों की कटिंग बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाती है। तो इस टाइम पर भी आप चाहें तो इन पौधों की कटिंग को बहुत ही आसानी से ग्रो करके इनके भी फ्री के प्लांट जो है वो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो हमारा चंपा का फ्लावरिंग प्लांट। ये इसकी देसी वाली वैरायटी है। मेरे गार्डन में जितने भी आप, आप चंपा के फ्लावरिंग प्लांट देखेंगे सभी मैंने कटिंग से रेडी करे हैं और इनकी कटिंग जो है आठ से दस दिन में रेडी हो जाती है। सर्दी हो गर्मी हो आप बहुत आसानी से इनकी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, इनकी मैंने मदर प्लांट से इनकी तीन कटिंग को कट करा है और कटिंग को मैंने रेस्ट पर रख दिया हुआ है। और उसके साथ साथ मैंने इसके पॉट्स भी रेडी करे हैं। पॉट्स में मैंने मिट्टी भी डाल दी है, मिट्टी को मैंने मॉइस्ट कर लिया हुआ है। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इसकी सात से आठ इंच की हमने इसकी कट कटिंग जो है वो ले लेनी है। नीचे फाइन कट लगा के नीचे की लीव्स आप जितना हो सके आप इनकी हटा दीजिए। तो इस तरह से आप इनकी कटिंग को रेडी करके साफ फंजीसाइड में या हल्दी में भी थोड़ा सा डिप करके आप इसे किसी भी मट्टी में लगा दीजिए फ्रेंड्स। और कटिंग लगाने के साथ एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, आपने इनकी कटिंग को अच्छे से मिट्टी में फिक्स करना है ताकि इनकी जो कटिंग है वो बार बार अपनी जगह से हिले नहीं। तो इसी तरह से मैं इनकी जो तीनों कटिंग्स हैं वो सभी मैं इस वाले पॉट में मैं लगा दूंगी। और तो यहाँ पर ये देखिए हमारी जो कटिंग है वो सभी बहुत ही अच्छे से लग चुकी हुई है, जिसे मैं शेडी एरिया में रख दूंगी। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनकी जितनी भी कटिंग्स लगाई थी सभी बहुत अच्छे से उनकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। और इसकी कटिंग को मैं बाहर निकाल के भी आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, हल्की हल्की सी इसकी रूट्स जो हैं वो भी बनना शुरू हो चुकी हुई है। तो आप इसी तरह से आप इन पौधों की कटिंग से नए नए पौधे फ्री में नवंबर के मंथ में भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, बरसात में अगर आप पेंटास फ्लावरिंग प्लांट की कटिंग को लगाना भूल चुके हुए हैं तो अभी भी नवंबर के मंथ में भी आप इन पौधों की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। ये बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जिसमें गुच्छों में फूल आते हैं और बेस्ट पार्ट ये है कि ये पौधे छोटी छोटी टिप की कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस वाले पॉट में भी मैंने इसकी कटिंग जो है वो डाली थी और देखिए बहुत अच्छे से इसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। तो इसी के पौधे से मैं इसकी एक छोटी सी कटिंग ले लूँगी फ्रेंड्स। तो ये पौधे छोटी छोटी कटिंग से आसानी से इनके पौधे जो हैं वो तैयार कर सकते हैं। हालाँकि इनके पौधे अगर आप नर्सरी से लेने जाएंगे तो आपको सौ डेढ़ सौ से कम नहीं मिलेंगे और ये पौधे छोटी छोटी कटिंग से आसानी से रेडी हो जाते हैं। इसकी छोटी सी आप एक कटिंग को कट कर लीजिए, नीचे की लीव्स को हटा के इसे नॉड एरिया से लेके किसी भी वेस में मिट्टी भर के आप इसकी कटिंग को डाल दीजिए फ्रेंड्स। ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये आप देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने कटिंग लगाई थी उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। तो मैं इसको इस वाले वे से निकाल के भी आप इसकी जड़ें जो है मैं दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी जड़ें जो है कितने अच्छे से बन चुकी हुई हैं। तो आप भी इस टाइम पर इन पौधों की कटिंग को बहुत ही आसानी से ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप बहुत आसानी से आज भी ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा चमेली फ्लावरिंग वाइन। और इसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं, इनके फूलों में बहुत ज़्यादा खुशबू भी रहती है। और इस फूलों वाले पौधे की पहचान यही है कि इसकी जो लीव्स होती है काफ़ी बारीक बारीक होती है। ज़मीन में लगाएंगे तो ये बहुत ही हैवी फ्लावरिंग करता है। अचानक ही मैंने इसकी एक ब्रांच को कट किया और इस वाले पॉट में मैंने डाल दिया। अब आप ये देख सकते हैं एक पतली सी ब्रांच में भी कितनी अच्छे से जड़ें जो हैं वो बन चुकी हुई हैं। आप कहीं से फ्री की भी कटिंग लाकर इसकी लगा सकते हैं। आज भी देखिए इस पौधे की कटिंग की ग्रोथ कितने अच्छे से चल रही है। तो आज मैं इस पौधे की कटिंग को दोबारा से ग्रो करने वाली हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए मैं इसके मदर प्लांट से ही इसकी दो ब्रांचेस को कट कर लूँगी। फ्रेंड्स बड़ी पतली कटिंग नहीं लेनी है, थोड़ी ठीक ठीक सी लेनी है, क्योंकि नॉर्मली भी इस पौधे की जो ब्रांचेज होती हैं थोड़ी पतली पतली सी रहती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इसकी दो ब्रांचेस को मैंने कट कर लिया हुआ है और इसकी छः से सात इंच की हम इसकी कटिंग जो है वो बना लेंगे। नीचे की लीव्स को हटा देंगे और जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं मैंने साथ में पॉट रखा हुआ और उसमें मिट्टी में मैंने डाल के पहले ही मॉइस्ट जो है वो कर लिया। तो ये देखिए फ्रेंड्स नीचे की लीव्स मैंने हटा दी है और इस इनकी कटिंग को नोड एरिया से लेके जहाँ से गांठ होती है वहाँ से एक से दो इंच आपने इसको मिट्टी में इंसर्ट कर देना है फ्रेंड्स। और इसकी कटिंग को लगाने के बाद आप इसे कुछ दिन के लिए शेडी एरिया में रख दीजिए। फ्रेंड्स अब यकीन मानिए जब मैंने इसकी पहली कटिंग को लगाया था तो वो पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से दस से बारह दिन में जो है वो ग्रो हो चुकी थी। तो आप अगर आज इस पौधे की कटिंग लगाएंगे तो फ्रेंड्स ये नॉर्मली मिड ऑफ दिसंबर से पहले पहले जो है वो ग्रो हो जाएगी। आप ज़रूर कोशिश करिएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप आज भी ग्रो कर सकते हैं वो है जट्रोफा का फ्लावरिंग प्लांट। ये भी एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जो रेनी सीजन में भी बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। अगर आपने ग्रो नहीं करा है तो आप आज भी नवंबर के मंथ में भी इन पौधों की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। इसमें रेड कलर के फ्लावर्स ब्लूम करते हैं और इसके अलावा इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। ये पौधे पार्क एरिया में एज ए हेज की तरह ग्रो किए जाते हैं, वहाँ से भी इन पौधों की फ्री की कटिंग लाकर अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इसके मदर प्लांट से इसकी एक कटिंग को कट करा है। जब भी आप इस पौधे की कटिंग को लगाने जाएं तो इसकी हेल्दी टिप की कटिंग ले लीजिए, पाँच से छः इंच की कटिंग ले लीजिए और नीचे की लीव्स को हटा के किसी भी वेस्ट में थोड़ी सी मिट्टी भर के मिट्टी को थोड़ा मॉइस्ट करके आप इसकी कटिंग को लगा देंगे और लगाने के बाद इसकी कटिंग किसी छायादार जगह में रख देंगे तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगी। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, इस वाले पॉट में भी मैंने कुछ टाइम पहले इसकी कटिंग्स लगाई थी। इसकी भी प्रोपोगेशन मैंने आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर करी थी। बहुत ही जल्दी ये पौधे की कटिंग ग्रो हो जाती है। तो इसी तरह से आप बहुत सारी कटिंग्स को आज भी ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स अलमेंडा फ्लावरिंग प्लांट की कटिंग को भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं जिसमें रंग बिरंगे फूल आते हैं और इनके फूल काफ़ी बिग साइज़ के होते हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी इस टाइम अगर आप लगाएँगे तो ये भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगी। फ्रेंड्स नॉर्मली मैंने ऑब्जर्व किया है, हमारे जितने भी जो परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनकी कटिंग लगाने के लिए हम उसकी पेंसिल साइज़ की कटिंग लेते हैं। बट सम टाइम अगर आप इनकी कभी हेल्दी टिप की कटिंग से भी इन पौधों की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी मदर, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी एक कटिंग को कट करा था और इसे जिसे इस वाले छोटे वाले पॉट में मैंने थोड़ी सी मट्टी भर के इसकी कटिंग को लगा दिया हुआ है। तो ये पौधे की कटिंग भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है, आप इसको ज़रूर ग्रो करें।
फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप बहुत आसानी से इस मंथ में भी ग्रो कर सकते हैं, वो है चांदनी फ्लावरिंग प्लांट। इसकी कोई भी वेराइटीज़ हो, चाहे वो सिंगल पेटल हो, डबल पेटल हो या फिर इवन ड्वॉर वाली वेराइटी हो, सभी पौधे की कटिंग जो है बहुत आसानी से इस टाइम भी ग्रो हो जाती है। और ये पौधे की कटिंग आपको बिल्कुल फ्री में अपने आसपास से कहीं से भी मिल जाएगी। तो ये देखिए, मैंने भी इसकी आ, किसी रोड साइड एरिया से इसकी एक दो कटिंग्स को कट करके इस वाले वेस्ट में पानी मैंने डाल के इनकी कटिंग को डाल दिया था। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कितनी अच्छे से इनकी जो जड़ें हैं वो बन गई हुई हैं। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। अगर आप अपनी कटिंग को फास्ट ग्रो करना चाहते हैं तो फर्स्टली आप इनकी कटिंग को लाकर आप इनको पानी में डाल दीजिए। फिर जब आपकी कटिंग ग्रो हो जाए तो अब आप इनको किसी भी मिट्टी में आप इनको ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, ये भी अनदर मैंने किसी वेस्ट में इनकी कटिंग्स को लगाया हुआ है। तो मैं इसी तरह से करती रहती हूँ, जहाँ से भी मुझे कटिंग्स फ्री में मिल जाती हैं तो मैं उनको पानी में या फिर मिट्टी में ग्रो कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, जो मैंने कटिंग पानी में डाली थी उसे मैं इस वाले पॉट में मैं शिफ्ट कर रही हूँ, क्योंकि इससे इनको पौधों को न्यूट्रिशन भी मिलेगा और इनमें बड़ी अच्छी मात्रा में फूल भी आएँगे। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, ये वही प्लांट है जिसकी मैंने कटिंग जो थी वो मैंने पॉट में मैंने शिफ्ट करी थी, उसमें फ्लावरिंग भी आ रही थी, बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रही है। तो जब भी आप इस पौधे की कटिंग को ग्रो करें तो फ्रेंड्स ढेर सारी आप इसकी कटिंग को ग्रो करें। पेंसिल साइज़ की पाँच से छः इंच की कटिंग को लेके नॉट एरिया से लेके किसी भी वेस्ट में मिट्टी भर के आप इसे इसकी कटिंग को लगा दीजिए। फ्रेंड्स ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जा हो जाती है। तो आप इसी तरह से ढेरों पौधों की कलेक्शन बढ़ा सकते हैं अगर आप फ्री में अगर इन पौधों की कटिंग को ग्रो करें।
फ्रेंड्स, इस वाले पॉट में ये आप देख सकते हैं मैंने टिकोमा प्लांट की एक कटिंग जो है वो मैंने डाली थी और यहाँ पर ये देखिए इनकी न्यू न्यू लीव्स भी आना शुरू हो चुकी हैं और इसके अलावा फ्रेंड्स इनमें हल्की फुल्की फ्लावरिंग आना भी शुरू हो चुकी हुई है। तो ये पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम बहुत आसानी से हंड्रेड परसेंट ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगी वो है हमारा ये फोरविया मिली का फ्लावरिंग प्लांट। और स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये सभी मैंने पौधे कटिंग से ग्रो किए हैं जिनमें बहुत ही हैवी फ्लावरिंग भी हो रही है। तो ये पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बट बी केयरफुल, जब आप इस पौधे की कटिंग को ग्रो करने जाएँ तो ग्लव्स का इस्तेमाल ज़रूर करें क्योंकि इनके पौधों के साथ बहुत सारे कांटे भी रहते हैं और इसके अलावा इसमें वाइट सैप निकलता है। तो उसके स्टॉप होने के बाद ही आप इसकी कटिंग को किसी भी मिट्टी में या फिर रेत में डाल दीजिए। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। बट इसकी कटिंग को ग्रो करने के लिए आप इसकी मिट्टी को ड्राई बेसिस पर रखें क्योंकि इनके ब्रांचेस में काफ़ी मॉइस्चर रहता है और ओवर वाटरिंग से ये पौधे की कटिंग बहुत ही जल्दी गल जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने दो कटिंग इस वाले पॉट में मैंने डाल दी है और आप देख ही सकते हैं मैंने पानी जो है वो उसका इस्तेमाल जो है वो बिल्कुल भी नहीं किया हुआ है। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं, इनकी कटिंग को आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यहाँ वाले इस वाले छोटे पॉट में आप ये देख सकते हैं मैंने इसकी एक छोटी सी कटिंग को कट करा था और अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इसमें फ्लावरिंग आना भी शुरू हो चुकी है। तो ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कटिंग के 100% रिजल्ट्स के लिए हम रेनी सीज़न का इंतज़ार करते हैं, स्पेशली परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट की कटिंग को ग्रो करने के लिए। बट वो मौसम भी बहुत बेस्ट होता है जब ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा सर्दी होती है, तो इस मौसम में भी बहुत आसानी से कटिंग्स ग्रो हो जाती हैं। आप ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर इस वाले पॉट में ही आप देख सकते हैं मैंने येलो बेल टिकोमा प्लांट की दो कटिंग्स को डाला था और देखिए कितने अच्छे से उनकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हुई हैं। तो इसी तरह से आप कर सकते हैं। कम खर्च में अगर आप gardening करना चाहते हैं तो पौधों को ज़्यादा से ज़्यादा ख़रीदने के बजाय आप उनकी फ्री में कटिंग्स को ग्रो करना सीखें। इससे आपका मनोबल भी बढ़ेगा और आप बहुत ढेरों सारे पौधों की कलेक्शन भी अपने गार्डन में बढ़ा सकते हैं। और इस वाले पॉट में ये आप देख सकते हैं मैंने इसमें एक मैंने कटिंग बोगनवेल की डाली हुई है और एक कटिंग मैंने हिबिस्कस प्लांट की डाली हुई है। तो ये देखिए कितने अच्छे से उनकी न्यू न्यू लीव्स भी आना शुरू हो चुकी हुई हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपसे बहुत से ऐसे परमानेंट फ्लावरिंग plants शेयर करे हैं जिनकी कटिंग अगर आज आप Nov में लगा लेते हैं तो यकीन मानिए मिड ऑफ दिसंबर तक ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। हर एक वो मौसम बहुत अच्छा होता है जब ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा सर्दी होती है, तो ऐसे मौसम में भी कटिंग्स बहुत आसानी से ग्रो हो जाती हैं। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.